प्यारे विद्यार्थियों, आज का टॉपिक है सामाजिक अनुसंधान के चरण। इससे पहले वाले यूट्यूब चैनल पर भी सामाजिक अनुसंधान के चरणों के टॉपिक के बारे में काफ़ी विस्तार से जानकारी दी गई थी। अब जो सामाजिक अनुसंधान के चरण जो शेष रह गए, उनके बारे में आज हम यहाँ विस्तार से चर्चा करेंगे। छठा नंबर का स्टेप्स है सूचना दाताओं का चुनाव। शोधकर्ता के लिए अध्ययन क्षेत्र की सभी इकाइयों से संपर्क कर तथ्यों को एकत्रित करना कठिन होता है। फिर भी यदि अध्ययन क्षेत्र काफ़ी सीमित हो तो क्षेत्र की प्रत्येक इकाई की सूचना एकत्रित की जाती है। इसे संगणना विधि के नाम से पुकारते हैं, परंतु इस विधि द्वारा अध्ययन में काफ़ी श्रम, समय, साधन एवं धन लगता है। अतः अध्ययन के लिए निदर्शन विधि या प्रतिचयन विधि का प्रयोग किया जाता है। इस विधि द्वारा समग्र का प्रतिनिधित्व करने वाली कुछ इकाइयों को चुन लिया जाता है। समग्र में से कुछ इकाइयों का चुनाव शोधकर्ता मनमाने ढंग से नहीं करके निदर्शन या प्रतिचयन की निश्चित विधियों को काम में लेता हुआ वस्तुनिष्ठ ढंग से करता है, ताकि सूचनादाताओं के चुनाव में किसी प्रकार की पक्षपात नहीं आ पाए। यहाँ यह भी निर्धारित करना होता है कि समग्र में से कितनी इकाइयों का चयन निदर्शन के रूप में किया जाएगा। मान्यता यह है कि इस निदर्शन के रूप में चयन किए गए लोगों के से प्राप्त तथ्यों के आधार पर निष्कर्ष निकाले जाएँगे। वे संपूर्ण समग्र पर लागू होंगे, समग्र का प्रतिनिधित्व करेंगे। निदर्शन के रूप में सामान्यतः 10 प्रतिशत, बीस प्रतिशत या अध्ययन क्षेत्र के सीमित होने पर इससे भी कुछ अधिक इकाइयों का चुनाव किया जाना जा सकता है। इसके बाद है सूचना के स्रोत एवं अध्ययन के उपकरणों व प्रविधियों का निर्धारण। इसके बाद प्राकल्पना की जांच करने एवं सत्यता का पता लगाने के लिए तथ्य या सूचनाएं संकलित करना आवश्यक होता है। इसके लिए शोधकर्ता को ये पता लगाना पड़ता है कि सूचना प्राप्ति के विश्वसनीय स्रोत कौन से हैं, सूचनाएं कहाँ कहाँ से प्राप्त हो सकती है। सूचना के स्रोत प्रमुख दो प्रकार के होते हैं, पहला प्राथमिक या क्षेत्रीय स्रोत, दूसरा द्वितीयक या प्रलेखीय स्रोत। जो सूचनाएं अध्ययनकर्ता क्षेत्रीय कार्य द्वारा प्रथम बार प्राप्त करता वे सभी प्राथमिक सूचनाएं कहलाती हैं। द्वितीय स्रोत के अंतर्गत वे सूचनाएं आती हैं जो पहले से ही दूसरे के द्वारा संकलित की गई है। शोध ग्रंथ, पुस्तकें, पांडुलिपियां, जनगणना रिपोर्ट, अभिलेख, गजटियर, पत्र पत्रिकाएं आदि सूचनाएं के द्वितीयक स्रोत हैं।
इसके बाद है उपकरणों एवं प्रविधियों का पूर्व परीक्षण तथा अग्रगामी अध्ययन। वास्तविक शोध कार्य प्रारंभ करने से पूर्व शोधकर्ता के लिए आवश्यक होता है कि शोध हेतु चुने गए उपकरणों एवं प्रविधियों को उन्हें छोटे पैमाने पर लागू करके जाँच कर ली जाए, उनकी कमियों या दोषों का पता लगा लिया जाए, ताकि प्रारंभ में ही उन्हें दूर किया जा सके। इसे ही पूर्व परीक्षण या पद्धति शास्त्र पूर्व अभ्यास कहते हैं। पूर्व परीक्षण या का इस दृष्टि से विशेष महत्व है कि इससे अध्ययन में काम में लिए जाने वाले उपकरणों, प्रविधियों, अन्वेषकों की जाँच की जा सकती है तथा इसमें आवश्यकता अनुसार संशोधन कर कमियों को शोध के प्रारंभिक स्तर पर दूर कर लिया जाता है। इस संबंध में एकाएक ये कहना ठीक ही है कि पूर्व परीक्षण शोध के विभिन्न पक्षों, उपकरणों या वैकल्पिक शोध योजनाओं का एक नियंत्रित अध्ययन है, जिसका उद्देश्य निर्धारित करना है कि कौन सा विकल्प सर्वाधिक उपयुक्त है। इसके बाद तथ्यों का अवलोकन व संकलन। शोध कार्य को संपूर्ण योजना के तैयार किए जाने के बाद क्षेत्रीय कार्य प्रारंभ होता है। अतः तथ्य संकलन हेतु अवलोकन तथा अध्ययन के अन्य उपकरण एवं प्रविधियों का सहारा लिया जाता है। शोध प्रक्रिया के इस स्तर पर तथ्य संकलन हेतु सूचनादाताओं से संपर्क स्थापित किया जाता है। अन्वेषकों पर पूरा ध्यान रखा जाता है तथा अप्रासंगिक या असंगत तथ्यों की फिर से जाँच की जाती है। तथ्य संकलन में इस बात की पूरी सावधानी बरतनी होती है कि तथ्य पूर्णतः पक्षपात रहित होकर एकत्रित किए जाएँ। तथ्य संकलन के कार्य में लगे शोधकर्ता एवं अन्वेषकों के लिए यह आवश्यक है कि वे सभी प्रकार के पूर्वाग्रहों से मुक्त हों। तथ्यों को उनके वास्तविक रूप से एकत्रित किया जाना चाहिए। इस कार्य में पूर्ण शुद्धता बनाए रखना आवश्यक है, वरन निष्कर्ष दोषपूर्ण हो सकते हैं। इस स्तर पर सूचनादाताओं द्वारा दी गई सूचनाओं के अलावा अवलोकन विधि का सहारा भी अवश्य ही लिया जाना चाहिए। यहाँ यह ध्यान में रखना आवश्यक है कि निष्पक्ष व सभी प्रकार के पूर्वाग्रहों से मुक्त व्यक्ति ही अवलोकन विधि के माध्यम से सही तथ्यों का संकलित कर सकता है। इसके बाद तथ्यों का संपादन, संकेतन, वर्गीकरण एवं सारणीयन। तथ्यों के संकलन के बाद उनके विश्लेषण का कार्य प्रारंभ होता है। एक कुशल शोधकर्ता एकत्रित तथ्यों को इस प्रकार प्रस्तुत करता है कि वे सजीव मालूम पड़ने लगता है, स्वयं बोलने लगता है। सर्वप्रथम शोधकर्ता तथ्यों का संपादन करता है। विभिन्न प्रविधियों द्वारा एकत्रित तथ्यों की जाँच की जाती है। कमियों को दूर किया जाता है। असंगति दूर कर तथ्यों को स्पष्टता प्रदान की जाती है।
इस स्तर पर अनावश्यक सूचनाओं को निकाल दिया जाता है तथा शेष सूचना को क्रमबद्ध रूप से जमा लिया जाता है। प्रत्युत्तरों को अर्थपूर्ण श्रेणियों में बांटने की प्रक्रिया को ही संकेतन के नाम से पुकारा जाता है। यहाँ लोगों से प्राप्त व्यक्तिगत उत्तरों को कुछ समूह में रखा जाता है। विभिन्न उत्तरों के संकेत, जिसको हम कोडिंग भी कहते हैं, प्रतीकों व संख्याओं की सहायता से व्यवस्थित बनाया जाता है। इसके बाद शोध के उद्देश्यों के आधार पर तथ्यों के विभिन्न वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है। तथ्यों का वर्गों में विभाजन एवं वर्ग निर्माण की प्रक्रिया ही वर्गीकरण के नाम से जानी जाती है। सिनपाओ यंग ने लिखा है कि स्थान, समय, संबंधों, व्यवहार अथवा कार्य या दृष्टिकोण के अनुसार तथ्यों को समूह में रखने को ही वर्गीकरण कहते हैं। समान प्रकृति के तथ्यों को अलग अलग वर्गों में रख लिया जाता है। वर्गीकरण केवल संख्यात्मक तथ्यों को ही नहीं, बल्कि गुणात्मक तथ्यों का भी किया जाता है। वर्गीकरण के आधार पर ही विभिन्न घटनाओं, दशाओं या अवस्थाओं की तुलना की जाती है और उनके सहसंबंध का पता लगाया जाता है। सारणियन में वर्गीकृत तथ्यों को संक्षिप्त रूप में प्रदान करने हेतु संख्यात्मक सारणियों में रखा जाता है। ऐसा करने से वर्गीकृत तथ्य अधिक महत्वपूर्ण एवं स्पष्ट हो जाते हैं। ऐसे सूक्ष्म, स्पष्ट एवं तुलना योग्य तथ्यों के आधार पर ही वैज्ञानिक निष्कर्ष निकालना एवं नियमों का प्रतिपादन करना संभव होता है। यहाँ हमें इतना अवश्य ध्यान में रखना है कि वैज्ञानिक निष्कर्ष के प्राप्ति हेतु सारणियन के कार्य को काफ़ी सावधानी पूर्वक संपन्न करना नितांत आवश्यक है। इसके बाद तथ्यों का विश्लेषण व विवेचन। इस स्तर पर विभिन्न प्रविधियों की सहायता से संकलित तथ्यों का विश्लेषण एवं विवेचन किया जाता है। यहाँ एकत्रित किए गए तथ्यों का अर्थ निकालने और प्राकल्पना की सत्यता, असत्यता का पता लगाने का प्रयत्न किया जाता है। तथ्यों, घटनाओं एवं विभिन्न दशाओं के बीच सहसंबंध ज्ञात किया एवं कार्य कारण संबंधों का पता लगाया जाता है। इस बात की विवेचना की जाती है कि किस विशेष दशा, परिणाम अथवा घटना के लिए कौन से कारक उत्तरदायी हैं। इससे वैज्ञानिक निष्कर्ष निकालने में मदद मिलती है। इसके बाद और इसका अंतिम जो सामाजिक अनुसंधान का चरण है वह है सामान्यीकरण एवं नियमों का प्रतिपादन। शोध का ये अंतिम चरण सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। यहाँ वैज्ञानिक निष्कर्षों तक पहुँचने व नियमों के एवं सिद्धांतों का प्रतिपादन किया जाता है। तथ्यों के विश्लेषण एवं विवेचन के आधार पर वैज्ञानिक निष्कर्ष निकाले जाते हैं जो अति संक्षिप्त होते हैं। शोधकर्ता इन निष्कर्षों के आधार पर ही नियमों का प्रतिपादन करता है। उदाहरण के रूप में प्रोफेसर सी आर शो ने अपने क्षेत्रीय अध्ययन के आधार पर एक नियम का प्रतिपादन किया जो इस प्रकार है कि स्कूल से भागने वाले बाल अपराध एवं वयस्क अपराध की दरों, दरें नगर के केंद्र से दूरी के विपरीत अनुपात में घटती बढ़ती हैं। इसका तात्पर्य है कि जैसे जैसे नगर के केंद्र से दूरी जितनी बढ़ती जाएगी, उसके साथ ही साथ स्कूल से भागने तथा बाल अपराध एवं वयस्क अपराध की दरें भी उतनी ही घटती जाएँगी। किसी नियम का प्रतिपादन या सिद्धांत का निर्माण वैज्ञानिक शोध का सार तत्व है, अतः इसका सुस्पष्ट एवं यथार्थ होना आवश्यक है। समय या परिस्थिति के बदल जाने के साथ साथ पुराने नियमों की पुनः परीक्षा और नए नियमों का प्रतिपादन अनिवार्य हो जाता है। सभी विज्ञानों की प्रगति का यही एक मार्ग है और कोई संक्षिप्त या लघु मार्ग नहीं है। यहाँ यह बता देना भी आवश्यक है कि शोधकर्ता शोध के अंतिम चरण के रूप में विवेक प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है। धन्यवाद छात्रों, जय हिंद।